तो उस टाइम पे ऐसा था कि मुझे कार साफ़ करने का एक काम रहता था रोज़।
जो अपकमिंग न्यू स्कीम है, इसमें टैक्सेशन में क्या क्या चेंजेस हुए हैं और वो कितने हद तक प्रैक्टिकल लाइफ में इम्प्लीमेंट हम लोग कर सकेंगे।
मतलब ये कंट्रोवर्शियल भी हो सकता है। तो ये वो टाइम अगर मैनेज देखेगा ना तो लगभग लगभग उसके पास ना सौ दिन में मुश्किल से बचता है। टेक्निकली आपका पेपर कभी कंप्लीट नहीं हो सकता और अटेम्प्ट लगने के चांसेस उतने ही ज़्यादा ग्रो करेंगे।
बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं तो उनको ग्रुप वन देना चाहिए, ग्रुप टू देना चाहिए, दोनों साथ में देना चाहिए।
मेरे को करना है, ये मेरा ड्रीम है। आज कोई भी व्यक्ति आता है, नया व्यक्ति आता है और उसको अगर अपना कंसेप्ट हिट करना है तो वो यूट्यूब पे आएगा और डिक्लेयर करके ख़त्म करके चालू कर जाएगा और शायद क्राउड भी लेके चल जाए।
ठीक है। जी।
जेन्युइन बात बोल दूँ एकदम दिल से, कभी तुम्हारे खानदान में कभी किसी ने किया है तुम्हारे को पता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
बुक्स और प्रैक्टिकल बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसलिए मैं कहता हूँ डमी आर्टिकलशिप नहीं करना। मतलब जो आपको कहीं से मिला आपने डाल दिया और जो रेलेवेंट नहीं है, मॉड्यूल तो आपने बिल्कुल छोड़ना ही नहीं चाहिए, वो भगवत गीता है। तो भाई तुमने बहुत बड़ा टाइम वेस्ट कर दिया नवंबर से लेके जनवरी तक का, उसका सारा सिचुएशन खत्म है।
बिल्कुल।
तो आप समझ रहे हो,
कौन से ऐसे फाइव बिग मिस्टेक्स हैं जो हर सी स्टूडेंट्स करता है अपने लाइफ में?
मैं पिछले ग्यारह साल से पढ़ा रहा हूँ, मैं ही याद नहीं कर पाया हूँ आज तक के।
हे गाइस, मैं हूँ आपका दोस्त नोज FAZALSHAIKH और आज हमारे साथ है इंडियाज़ के leading faculty CA VIJAY SARDA sir. तो सर सबसे पहले आपका तहे दिल से शुक्रिया जो आपने कीमती वक्त हमको दिया है। तो सर ये वीडियो रिगार्डिंग ऐसा है कि कुछ बच्चों के डाउट्स हैं और कुछ आपके जीवन के बारे में लोगों को जानना है, तो उस रिगार्डिंग हम लोग ये पॉडकास्ट शुरू कर रहे हैं। तो सर पहला फेज़ ऐसा है कि आपके बारे में हम लोग पूछेंगे, तो सर शुरू करें।
बराबर, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है सर, सबसे पहला मेरा ये सवाल है आपके सीए की जर्नी में कि आपने स्कूल और कॉलेजेस कहाँ से किए?
अ, जिस तरह से मेरा जर्नी रहा है तो मैंने मल्टीपल जगहों से किया, जिसमें सबसे पहले नागपुर था, फिर इसमें अकोला था, फिर इसमें भंडारा था, एंड देन इसके बाद इसमें जलगांव भी था।
जी। ओके।
तो सब बेसिकली महाराष्ट्र से ही हुआ है, तो ये अलग चार अलग अलग सिटीज़ से हुआ हुआ है।
ओके। तो सर सेकंड क्वेश्चन ये था कि आप स्कूल स्कूल में कैसे स्टूडेंट थे? लाइक एवरेज थे या हमारे जैसे और ऐसा कैसे थे आप? टॉपर थे या एवरेज थे?
अ, मतलब आप मेरे को एवरेज ही बोलोगे तो ही बेटर रहेगा। वो होते नहीं है वो लास्ट बेंच पे बैठने वाले लोग होते हैं, मतलब हम उस कैटेगरी के स्टूडेंट थे, कभी भी ऐसा पढ़ाई में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहा है। और वो लास्ट में बैठे वाले बच्चे नहीं होते जो लास्ट बेंच पे बैठ करके कंपोज बॉक्स रखते टटर टटर बजाते रहते हैं, राइट।
बैक बेंचर्स।
हमारे लिए तो सबसे बड़ी सजा ही ये होती थी कि दो लड़की के बीच में बैठा दिया। <laughs> तो मतलब वो नहीं होते हैं एकदम आखिरी बेंच वाले लड़की के बीच में बैठा दिया, सजा ही वही है।
जी।
तो मैं उस तरीके का स्टूडेंट रहा हूँ।
ओके ओके। सर आपको सीए करने की इंस्पिरेशन कहाँ से मिली? कैसा है ख्याल आया कि सीए करना है आपको?
बेसिकली पहले ऐसा नहीं था कि मेरे को सीए ही करना है।
ओके।
अ, जब मैं इनिशियली कुछ काम कर रहा था तो हम लोग कलेक्टर ऑफिस के बाहर रहते थे।
खड़े रहते थे उस काम को करते हुए, बुक्स बेचते हुए। तो ये दिखता था कि यार कोई एक ऑफिसर है जिनके पीछे बहुत सारे लोग भागते हैं।
जी।
जब थोड़ा सा पता किया, उस टाइम पे इंटरनेट इतना ज़्यादा नहीं था, थोड़ा बहुत पता किया तो पता चला ये आईएएस है। और करने के you know ये तभी हो सकता है जब आपका बीकॉम या ग्रेजुएशन कंप्लीट किया जा सके। तो तब तक कोई एक सेटल चीज़ चाहिए थी। तो मेरे एक मासा जी है हैदराबाद में, जिनका नाम है बीडी साबू, और you know उनके ही मेरे ही एक और भैया भी है, मेरे मासी के लड़के, जिनका नाम है श्याम भैया, श्याम मोदानी।
जी।
तो ये दोनों chartered accountant थे और मैंने इनको देखा है कि भैया इनके जर्नी को देखा है कि ये बहुत ज़ीरो से ऊपर गए हैं।
ओके।
तो इनको देख के लगा कि यार जब तक कि आईएएस नहीं कर सकते ना, तब तक के एटलीस्ट ये एक ऐसी चीज़ है जो करनी चाहिए, मतलब जो ज़ीरो से आपको बहुत बड़े लेवल तक के लेके जाती है।
ओके।
तो वहाँ से मेरे को ऐसा लगा कि यार ये जर्नी को स्टार्ट करना चाहिए।
ओके। तो ठीक है सर। सर नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि आपने आर्टिकलशिप कहाँ से की है? और आर्टिकलशिप का ऐसा कोई किस्सा जो आप हम लोगों के साथ शेयर कर सके स्टूडेंट्स के साथ?
आर्टिकलशिप जो मेरी स्टार्ट हुई थी वो स्टार्ट हुई थी you know जलगांव से, क्योंकि मैं वहीं से सीए कर रहा था।
ओके।
तो जलगांव से स्टार्ट हुआ था एंड uh, फिर मेरे को शिफ्ट होना पड़ा था नागपुर के अंदर में। तो फिर बची हुई जो आर्टिकलशिप थी वो uh, नागपुर से हुई थी। uh, तो जो जलगांव का किस्सा है, बहुत छोटी जगह थी उस टाइम पे वो, खैर जलगांव डिस्ट्रिक्ट भी है, बट अगर मैं लेवल को लेकर के बात करूँ, सीए के लेवल को लेकर, तो बहुत सारे बच्चे वहाँ पे नहीं करते थे, तो आर्टिकलशिप भी बहुत रिस्ट्रिक्टेड थी।
जी जी।
अब आर्टिकलशिप जो हमारी थी ना, वहाँ पे उनका नाम था R D Jain and associates, तो जलगांव के काफ़ी फेमस chartered accountant है।
Okay।
तो और जो सर थे, सर के जो लड़के थे दर्शन सर, वो भी chartered accountant थे, और उनकी जो बहू आई थी वो भी chartered accountant थी।
ओके।
तो पहले से नटोरियस तो हम लोग थे ही कि भैया मस्ती करना है, आर्टिकलशिप में भी मस्ती करना ही करना है। तो ऐसा होता था कि हमारे जो सर थे वो जो गरीब आते हैं ऑफिस के बाहर, उनको कुछ देने के लिए क्या करते थे, पार्ले जी बिस्किट्स या कुछ खाने का ला कर रखते थे।
ओके।
और हम लोग इतने नालायक लोग थे कि ऑफिस में जो चाय आती थी ना, उनको देने के बदले हम ही पहले निपट लेते थे उसको। तो तो हम ही ख़त्म कर कुरा के नक्की कर देते थे।
हम्म।
फिर उस टाइम में ना सोशल ऑर्कुट हट के फेसबुक आया था, तो पहली पहली बार चखा था कि भैया Social Media नाम की कोई चीज़ होती है और चैट ऑप्शन, मतलब you know free में हो रहा है चैट।
ओके। ओके।
तो चैट करते रहे। और उस टाइम पे जो इंटरनेट के बिल थे, एक बार हमारे ऑफिस के इंटरनेट के बिल जो थे, बहुत सारी चीज़ थी। पहली बार इंटरनेट मिला था तो आप समझ सकते हो, शादी नहीं हुई तो इंटरनेट का काम काफ़ी होता है। <laughs> तो इंटरनेट के बिल डाउनलोड कर करके ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक के हमने पहुंचा दिया था।
ओ
और the then time twenty three thousand छोटे से ऑफिस का बिल आना बहुत बड़ी बात थी।
बहुत बहुत बड़ी बात है।
तो फिर बाद में बहुत धुलाई हुई। <laughs> बट खैर वो टाइम बहुत अलग था, बहुत यूनिक था।
ओके। सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि कभी आपको ऑफिस नहीं जाना होता तो आप क्या बहाने मारते थे और कैसे क्या चीज़ें चीज़ें चलती थी?
मतलब सोच ही लिया है सब खोलना ही है। <laughs> सी जनरली ऐसा होता नहीं था क्योंकि हमारा जो ऑफिस का एनवायरनमेंट था वो बहुत फन लविंग था।
जी।
मतलब बहुत अच्छे से वहाँ पे सब लोग जेलवेल थे। बट फिर भी कभी ऐसा होता था ना तो फिर वो सबका एक ही बहाना होता है कि बुखार है, आना नहीं जम रहा, और मैं तो क्या है मेरे रिलेटिव क्या रह रहा हूँ तो रिलेटिव क्या रहता था। सो आज उनने रोक लिया है, वो जाने नहीं दे रहे, उनकी तबीयत ख़राब है तो आज मेरे को काम करना है, तो ये कुछ बहाने होते थे। बट जनरली बहुत कम ऐसा होता था, मतलब घर में मन नहीं लगता तो हम तो संडे के दिन भी उठ के ऑफिस में चल जाते थे, काम होता था नहीं होता था।
बिल्कुल।
और दूसरा क्या है, वहाँ पे स्टेशनरी वगैरह थोड़ी फ्री मिल जाती थी, <laughs> डाउनलोड जेरोक्स सब हो जाता था, तो मन वहीं लगा हुआ होता था हमारा।
हम्म। आ, सर इसी से रिलेटेड मेरा क्वेश्चन ये था, जैसे अभी आप देखेंगे बहुत सारे बच्चे डायरेक्ट एंट्री से हैं और बहुत सारे बच्चे डमी आर्टिकलशिप करते हैं, तो उनके लिए आप क्या सजेशन देना चाहोगे, उनको आप क्या कहना चाहोगे?
एक ही सीधा जवाब यार, नहीं करना चाहिए। मतलब dummy articleship is straight away no. मैं उसका एक रीज़न बताता हूँ आपको बहुत सारा।
जी सर।
जब आप आर्टिकलशिप में जाते हो ना तो आपको चार गुण सीखने को मिलते हैं जो बहुत ज़रूरी है हर प्रोफेशनल स्टूडेंट के लिए, नॉट जस्ट सी, हर प्रोफेशनल स्टूडेंट के लिए।
जी सर।
पहला, वहाँ पे आपको बात करना समझता है कि बात कैसे की जाती है। आप एक बंद कमरे के अंदर में बैठेंगे, आपको कभी ये नहीं समझेगा कि आपको बात क्या करनी है, किससे कैसी बात करनी है।
इससे क्या बात
दूसरा जो आपको समझ में आता है कि किस व्यक्ति से डील कैसे करना है, कि भैया आप you know किसी को बोलना है कि हाँ चलो जल्दी कर देंगे, किसी को लेट करना है। तीसरा गुण जो आप सीखते हो, जो सबसे ज़्यादा जरूरी है किसी भी लाइफ में, वो है डिसिप्लिन। कि एक दस बजे आना है, शाम में छः बजे जाना है, डेडलाइंस के ऊपर किस तरीके से काम करना है।
डिसिप्लिन।
जो बच्चे ने कभी आर्टिकलशिप करी नहीं ना, वो इस चीज़ को समझ ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
एंड फिर बाय डिफॉल्ट में वो कभी आर्टिकलशिप के डेडलाइंस को समझ ही नहीं पाएगा कि प्रेशर्स में काम करना क्या होता है।
बिल्कुल। हाँ।
एंड और चौथा इशू ये है कि आदमी वहाँ पे एक डिसिप्लिन सीखता है। अभी जैसे C S C S C M A की अगर मैं बात करूँ ना, तो हमारा जो मैक्सिमम टाइम होता है वो बैठ के निकलता है।
बैठ के निकलते
और अगर आपकी ये आदत नहीं है कि ऑफिस में आपको आठ घंटा दस घंटा एंड टाइमलाइंस के ऊपर तो खैर चौदह चौदह घंटा हो जाता है, अगर ये आपको नहीं है ना, आप कभी सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे, मैं ये कहूँगा। मतलब जितना एक्सपेक्टेशन फिर आप लेकर के इस डिग्री में आए वो कभी कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो मेरा ओपिनियन तो बहुत सिंपल है, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप बिग फोर में आर्टिकलशिप करो, मिड साइज में करो या लो साइज फर्म में करो, आर्टिकलशिप जरूर करो, हर तरीके का काम सीखो। और ऐसे फर्म में तो ज़रूर, मतलब मुझे बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि, और सबका ही सपना होता है यार कि सर हम बिग फोर में काम करना चाहते हैं।
बिग फोर में। जी जी।
सर मेरा ओपिनियन इसमें पूरा अलग है। अगर आप मेरे ओपिनियन को देखें तो जितना काम आपको एक मिड साइज फर्म में करने को सीखने को मिलता है, बिग फोर आपको स्पेशलाइजेशन सिखाएगा। मतलब अगर मैं डॉक्टर्स की भाषा में करूं तो वो आपको एमडी बनाएगा, समझ में आ रहा है, और ये आपको एमबीबीएस बनाएगा, बराबर है कि भैया best of all, समझ में आया?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। Best of all. जी।
तो पॉइंट मेरा ये है कि जब आप कुछ सीखना ही जा रहे हो, आर्टिकलशिप का मतलब सीखना ही है, तो जब आप कुछ सीखने जा रहे हो ना तो सब कुछ सीखो, क्योंकि हो सकता है पढ़ते वक्त आपको ना अकाउंट्स उतना किक ना दे, जीएसटी उतना किक ना दे, पर काम करते वक्त आपको ये बहुत ज़्यादा किक दे दे।
बिल्कुल।
तो मैं ये हमेशा कहूँगा कि यार आर्टिकलशिप करो, मिड साइज फर्म से करो, और जितना काम सीख सकते हो ना पहले एक डेढ़ साल में वो सीख लो।
क्योंकि फिर आपको इंडिपेंडेंटली भी ना आपको काम करने का मौका मिलेगा।
मौका मिलेगा।
एंड बेस्ट पार्ट ये है कि सीए डिग्री का स्पेसिफिकली बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ का फेल बच्चा भी ना उतना ही रिसोर्सफुल है जितना लगभग पास वाला है।
पास वाला है, बिल्कुल।
ये मैं हमेशा कहता हूँ क्योंकि एक बंदा जो यहाँ पे फेल भी हुआ है और अच्छे से आर्टिकलशिप करी है ना, वो लगभग लगभग साइनिंग अथॉरिटी के अलावा सब कुछ काम करना जानता है।
बिल्कुल।
तो आर्टिकलशिप तो मस मतलब कभी भी मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि डमी कर लो।
ओके। सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था कि विजय सारडा सर ने सीए फ़र्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर दिया था, इन्होंने भी, आपने भी फेलियर को फेस किया है।
आ, मतलब मैं जिस तरह से मैंने कहा कि मैं एक बहुत ही एवरेज बच्चा रहा हूँ, तो फर्स्ट अटेम्प्ट तो मैंने कभी सोचा ही नहीं, और मुझे लगता है फर्स्ट अटेम्प्ट में मैं नहीं भी क्लियर कर पाता शायद, मैं जितना अपने आप को इवेल्युएट करता हूँ उस बेसिस पे। हाँ, फर्स्ट अटेम्प्ट मेरा कभी क्लियर नहीं हुआ, मुझे मल्टीपल अटेम्प्ट्स लगे।
ओके।
और अगर आप मेरे से पूछोगे कि ये अच्छा हुआ या बुरा हुआ, जिस टाइम पे फेल हुआ ऑब्वियसली किसी को अच्छा नहीं लग सकता, लेकिन बाद में मेरे को ऐसा लगता है कि हाँ, मुझे मेरी गलतियाँ समझ में आई कि मैंने गलतियाँ कहाँ की थी।
ओके।
और कहीं ना कहीं कई बार जब आपको पॉज लगता है you know, तो वो अच्छा भी होता है। मतलब मैं शायरी से इसे कहना चाहूँगा, अगर आप परमिट करें तो, कि बेदाग हो ज़िंदगी इस चाह में ही दाग है, बेदाग हो ज़िंदगी इस चाह में ही दाग है, क्या रोटियां बिना जले पका करती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ज़िंदगी। अरे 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 वाह वाह, क्या बात है, क्या बात।
ज़िंदगी एक दरिया है, लहरें तो आएंगी ही, क्या नौका बिना हले पार हुआ करती है।
बेशक बेशक।
तो वो व्यक्ति जो मेरे हिसाब से you know average है मेरे जैसा, और वो मल्टीपल अटेम्प्ट्स में भी अगर पास होता है तो it's okay, मेरे को ऐसा लगता है।
जी।
जो अच्छे बच्चे वो तो फर्स्ट अटेम्प्ट शायद रैंक भी मार लें, बट मैं फेल हुआ हूँ। और फेलियर को देखने का एक अलग नज़रिया भी रखता हूँ कि you know we have extended six month of student life. मतलब आप फेल को भी देखोगे तो we have extended six month of student life.
Okay okay. Sir मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, आपकी सीए जर्नी में आपकी फैमिली कितनी सपोर्टिव थी और कैसे आपने आ, ये सीए का कोर्स आपने कंप्लीट किया, इसके बारे में आप बताइए।
Hailing from you know a Marwari family, <laughs> business is blood.
Okay.
तो हमारा भी जो पूरा रहा है बिजनेस ही रहा है, और एंटायर फैमिली में मुझसे पहले uh, कोई chartered accountant नहीं था।
ओके।
सो, मैं मेरे ब्लड लाइन में पहला हूँ जो chartered accountant and company secretary complete किया है।
chartered accountant है।
अब जब किसी को समझता ही नहीं है, जैसे अब मेरे डैड बिजनेस में थे, मॉम is a house wife, तो किसी को समझता ही नहीं, और दो बड़े भाई है मेरे को, तो उन्होंने कभी कभी ऐसा प्रोफेशनल डिग्री की तरफ वो मूव नहीं हुए थे द दिन।
हाँ। जी।
तो सपोर्ट नहीं था। एंड जिस तरीके से मेरा सिचुएशन था, मेरे डैड कम्प्लीटली उस द then time oppose के अंदर में थे। और फाइनेंशियल सिचुएशन भी कुछ ऐसी थी कि अगर हम काम नहीं करते तो हमारे लिए सर्वाइवल थोड़ा सा मुश्किल था।
जी।
तो सीए जर्नी में द देन सपोर्टिव नहीं था। हाँ बट एक जन बहुत सपोर्टिव था, वो थी मेरी मम्मी।
ओके।
क्योंकि मम्मी के साइड में, जैसे मैंने कहा मेरे मासा जी, मेरे मासी के लड़के, वो लोग पढ़ाई करे हुए थे। और तो मम्मी को मेरे ये बहुत अहमियत थी, पढ़ाई की बहुत अहमियत थी। और हमेशा मतलब सिचुएशन कितनी भी रही हो, फाइनेंशियल सिचुएशन ये वो, पैसे बचा के, पैसे छुपा के कि तेरे को बुक लेनी है, अच्छा ठीक है एक काम कर तू ले ले, तेरे को पैसे चाहिए, अच्छा ठीक है एक काम कर तू ले ले। तो उन्होंने जितना सपोर्ट किया, बट पप्पा के साथ तो मेरा मतलब अब मान करके चलो कि रिबेल ही था कि वो कहते थे कि भैया धंधे पे लग, एंड आई वाज लाइक कि नहीं यार मेरे को काम, मेरे को प्रोफेशनलिज्म की तरफ जाना है। तो इस तरीके से था। बाकी अगर मैं दूसरे फैमिली की बात करूँ, दूसरे जो लोग होते हैं फैमिली के अंदर में, जितने हमारे प्यारे रिलेटिव होते हैं, बहुत जिनको प्यार आता है घर आते हैं जब, इन लोगों में से तो बहुत से लोग ऐसे थे कि भैया you know तुझसे थोड़े ना हो पाएगा, अरे यार सीए करना तो मतलब वो एट्टी नाइन्टी परसेंट वालों का काम है, तेरे से थोड़ी ना हो पाएगा।
हम्म।
कई लोग तो इतने प्यारे थे जो ये भी पूछ लेते थे कौन से कॉलेज से सीए कर रहा है। तो मतलब आप इनको क्या बोलोगे? तो एस मतलब उस हिसाब से देखा जाए तो फैमिली इतनी सपोर्टिव नहीं थी।
ओके ओके सर। जिस दिन सर आपका सीए फाइनल का रिजल्ट आया उस दिन आपको कैसा लग रहा था और घर में क्या माहौल था?
अ, जिस दिन सीए फाइनल का रिजल्ट आया ना, उस दिन मुझे बहुत अच्छे से याद है, वो दिन मैं शायद ही कभी भूल पाऊंगा। मतलब सीए फाइनल में भी अटेम्प्ट लग चुका था और ऑप्शन था नहीं, पेपर जो दिए थे वो बहुत you know अच्छे दिए थे और ये कॉन्फिडेंस था क्योंकि मेरे पास फेल होने के ऑप्शन नहीं थे।
ओके।
मतलब फेल होना ही मेरे लिए ऑप्शन नहीं था।
लाइक कैसे? ओके।
वो इसलिए ऐसा था क्योंकि मल्टीपल अटेम्प्ट्स लग चुके थे और पीछे फाइनेंशियल सपोर्ट था नहीं।
ओके।
मतलब और मैं जहाँ मेरे जलगांव में रहता था, मैं वहाँ से भी निकल चुका था।
हम्म। ओके।
तो एक तरफ पप्पा की तरफ से भी ये सपोर्ट नहीं था और जो सपोर्ट देने के लिए था वो भी नहीं था।
हम्म।
तो मेरे पास ये ऑप्शन ही नहीं था कि मेरे को वो करना ही है। तो मैं द देन नागपुर के अंदर में था और मैं तब से पढ़ा रहा हूँ, टीचिंग में हूँ, जब से मैं सीए फाइनल में हूँ।
ओके।
और अच्छी बात मैं आज आज शायद पहली बार बताऊँ, मैं जब खुद सी एस प्रोफेशनल में था, मेरे स्टूडेंट्स और मैंने एक साथ बैठ के एग्ज़ाम दिए एंड हम दोनों ही पास हुए हुए हैं।
ओ ओ इट्स बहुत बड़ी बात सर
तो जिस दिन आया मैं उस दिन क्लास ले रहा था, मैं टैक्सी पढ़ा रहा था उस दिन भी, और जिनके यहाँ मैं था, जिनको मैं कहता हूँ कि जिनने मेरे को टीचिंग मिला है, रूपम बढ़िया सर, तो मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों को और ऐसा बोर्ड है पीछे, उस टाइम बोर्ड होता था, मतलब ये आईपैड्स वगैरह नहीं थे, तो मैं पढ़ा रहा हूँ और सब बच्चे बैठे हैं और उनको पता है कि मेरा रिजल्ट आने वाला है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हाँ आईपैड नहीं थे। ओके।
तो मैं पढ़ा रहा हूँ, इतने में सर आए और उन्होंने गेट खोला, बोले विजय तू सीए बन गया।
ओ।
एंड बिलीव मी वो जो क्लास के अंदर में क्राउड था, जितना क्राउड था वो एकदम चीयर अप हो गया, क्योंकि उन सबको पता था रिजल्ट आने वाला है, एवरीबॉडी पार्टी देना सर, इधर जाएंगे उधर जाएंगे ये वो। तो और उस टाइम पे भी वो विजय भैया विजय भैया करते रहते थे, तो पार्टी देना ये वो।
ओके।
तो आई वाज लाइक, और यू नो वो सब चिल्ला रहे, एकदम से क्राउड के अंदर में जोश आ गया है। और मैं बोर्ड के ऊपर ऐसा पेन लेके खड़ा हूँ, मैं पलट भी नहीं रहा हूँ, मैं पलट भी नहीं रहा हूँ।
ओके।
और वो एक ऐसा मोमेंट था ना जब पूरा फ्लैशबैक याद आ गया कि घर से निकलना, वहाँ जाना, पूरा कंप्लीट करना, फेलियर का रिजल्ट देखना, पास का रिजल्ट देखना, वो दो मिनट में पूरा लाइफ ऐसा फ्लैशबैक हो गया। और फ्लैशबैक होने के बाद ना एक पॉइंट ध्यान में आया, मतलब मन में मैंने बोला आता मी दाखवतो, आता दाखवतो। एंड सीए के रिजल्ट के एग्जैक्टली कुछ थर्टी या फोर्टी डेज के बाद ही सीएस का रिजल्ट आया और मैं वो भी कंप्लीट हो गया। अब पहला रिजल्ट जो मैंने मेरा कम्युनिकेट किया था, घर के माहौल के बारे में अगर मैं बोलूँ, पहला रिजल्ट जो मैंने मेरा कम्युनिकेट किया था वो मेरी मम्मी को कम्युनिकेट किया। और हर माँ की तरह उनकी आंख में भी आंसू आ गए, फ़ोन पे रोना चालू हो गया। हम लोग पंद्रह मिनट के कॉन्वर्सेशन में शायद पाँच मिनट बात की और दस मिनट एक दूसरे को बस रो रहे थे, वो भी रो रहे थे और मैं भी रो ही रहा था। मैंने पापा को फ़ोन नहीं किया था कि मैं सीए बन गया हूँ, किया नहीं, वो रिबेल वाला सिचुएशन मैंने किया भी नहीं।
हम्म।
मैंने बोला मम्मी बता देगी। फिर मेरे, हम तीन भाई हैं, विनय, विवेक, विजय। तो मैंने विवेक भैया को फ़ोन किया।
हम्म।
क्या होता है आपसे जब बड़े भाई होते हैं ना तो वो एक ऐसा होता है जो स्ट्रिक्ट होता है और दूसरा होता है जो आपको बिगाड़ने में पूरी मदद करता है। तो हमारे भी सबसे बड़े भैया ऐसे हैं जो ऐसे स्ट्रिक्ट हैं, बहुत अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, और दूसरे ऐसे हैं कि जो जीना सिखाते हैं।
ओके। ओके।
तो मैंने विवेक भैया को फ़ोन किया, बीच वाले भैया को, मैं बोला सीए बन गया।
हम्म।
वो ऑफिस में थे, बोले हैं? मैंने बोला सीए बन गया।
हम्म।
बोले मतलब? मैंने बोला अरे chartered accountant मैं बन गया। बोले तू? <laughs> बोले अरे हाँ बन गया। अरे एक नंबर छोटे मजा, आ अपन ऑफिस के बाद मिलते हैं। फिर विनय भैया को बताया। और नेक्स्ट फ़ोन जो मेरे को आया, मेरे ज़िंदगी के सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन का आया, वो थी पल्लवी, क्योंकि जो मेरी वाइफ है chartered accountant है वो भी, और हमारा लव मैरिज है।
ओके। ओके ओके।
तो <laughs> तो हाँ, तो उसका फ़ोन आया एंड मैं शायद फ़ोन पे ही था और हम दोनों इतने खुश थे क्योंकि हम दोनों में से एक जन का टारगेट तब अचीव हो चुका था लाइफ के लिए।
<laughs> इस पे भी डिस्कस करेंगे आगे। ओके।
तो ये वो माहौल था पूरा।
ओके। सर मैं अ, अगर मैं आपसे पूछूं सीए की जर्नी में सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा रहा है और सबसे वर्स्ट पार्ट कौन सा रहा है, तो आप क्या बताओगे आपकी थ्रू आउट जर्नी?
सीए की जर्नी का ना सबसे बेस्ट पार्ट ये होता है जब आप अपने दोस्तों के साथ होते हो। मतलब अ, मेरे से अगर मैं कहूँ तो मेरा जो फाइनल का टाइम है, सीए फाइनल का टाइम, वो मेरे लिए बेस्ट पार्ट रहा है क्योंकि मैंने बहुत सारे दोस्त बनाए।
जी।
फाइनल की क्लास थी पुणे के अंदर में ही, तो वहाँ पे बहुत सारे दोस्त बनाए, बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया हमने, बहुत मस्ती करी क्लासेस के अंदर में, बहुत मज़े करे।
ओके।
और अ, अगर मैं वर्स्ट पार्ट बोलूँ तो क्या था, जैसा हर बार होता है ना ऐसा कि आप छः आठ लोग गैंग में बैठे हो जिसमें से तीन चार पास हो जाए, दो तीन सी ए ही छोड़ दें और दो तीन फेल हो जाए।
जी। ओके, फेल हो जाए।
तो कुछ लोग पास हो गए उनके लिए तो बहुत ही बुरा लगता है कि साले पास हो गए, और कुछ को तो देख के ही ऐसा लगता है ना अभी झंडू मतलब ये कैसे पास हो सकता है।
हम्म। ओके।
और वो एक वर्स्ट पार्ट था। अच्छा, कई लोग ऐसे भी होते हैं कि मतलब जो पास हो जाते हैं तो उनका एटीट्यूड बदल जाता है।
ये
पास होने पे उनका एटीट्यूड जो होता है ना वो बहुत बदल जाता है, फिर वो अपने आप को बहुत ग्रेट समझने लगते हैं, जबकि कुछ कंसेप्ट हम नहीं पढ़ाए हुए होते हैं उनको।
बदल जाता। जी जी। ओके।
तो वो एक बैड फेज था, क्योंकि जब आप फेल होते हो ना, स्पेशली इन प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर में जब आप फेल होते हो ना, तो आपको कई चीज़ें छोड़नी पड़ती है। मतलब आप बोलते हो ना कुछ चीज़ें त्याग मानती है, तो क्या-क्या त्याग होते हैं, मैं इसे चार शब्दों में कहूँगा कि ये चार त्याग होते हैं। पहला, इस कोर्स को करने के लिए ना अपने छूटेंगे, तो अपने छूट जाते हैं, क्योंकि वो आपको बहुत अलग नज़र से देखना चालू कर देते हैं कि यार हो गया, मतलब पहला जो पास हुआ होगा ये तो लक से हुआ होगा, ये तो लक से हुआ होगा।
वाह जी। जी जी।
कुछ तो ये भी बोलने में हिचकिचाते नहीं, उस टाइम तो रिजल्ट ईजी चेक हुआ था ना, ईजी पास हुआ था।
हम्म।
दूसरा, ये आपसे आपके बर्थडे और त्यौहार छीन लेता है।
वो तो है।
मतलब आई गेस इस बात को तो ऑलमोस्ट एवरीबडी विल कोरिलेट। तीसरा, ये आपसे आपकी बॉडी छीन लेता है, जिसका मतलब सुख, चैन, शांति, ये सब छीन लेगा वो। और चौथा जो है ना, ये आपसे ना आपके मन को छीन लेगा। मतलब कई बार आपका मन ये करेगा कि मेरे को पढ़ाई नहीं करनी है, फिर भी झक मार के बैठना पड़ेगा। तो त्याग तो है, मतलब उस टाइम पे आपको ऐसा लगता है कि यार क्या ही कर रहा हूँ, मतलब पूरा इंडिया जहाँ दिवाली मना रहा है मैं चुपचाप बैठा हूँ, होली मना रहा है मैं चुपचाप बैठा हूँ, मेरा ही बर्थडे है मैं लाइब्रेरी में बैठा हूँ। तो वो मेरे को एक लगता है कि जर्नी का सबसे वर्स्ट पार्ट है, रिजल्ट के बाद का जो टाइम। और जो इससे ओवरकम कर जाता है ना वो कंफर्म बन जाता है।
ओके। सर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या कुछ बदला है आपके लाइफ में आफ्टर कंप्लीटिंग सीए? पहले आप कैसे देखते थे अपने लाइफ को और जब आप सीए बन गए हैं क्या क्या कुछ बदला है आप बताइए।
मुझे जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा प्राउड होता है पता है क्या है?
क्या जी सर?
मेरा नाम बदला है। मतलब मैं विजय सारडा था और अब मैं chartered accountant and company secretary Vijay Sarda हूँ।
एवरी वन ड्रीम
जी, भारत में है ना कुछ ही ऐसी डिग्री है जो नाम के आगे लगती है। C A, C S, doctor, advocate, ये नाम के आगे लगती है, जबकि आई ए एस जो है वो नाम के पीछे लगाया जाता है।
आगे लगते हैं।
तो अ, पहली बात तो इस चीज़ का प्राउड है, बहुत बड़ा प्राउड है इस चीज़ का। दूसरा, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि लाइफ क्या ट्रांसफॉर्म हो गई, मैं बहुत हक से ये चीज़ कह सकता हूँ, मेरी नहीं, मेरे पिछली पीढ़ी की, मेरे पीढ़ी की और शायद आने वाले दो पीढ़ी की लाइफ पूरी चेंज हो गई। फाइनेंशियली, नॉलेज वाइज, फाइनेंशियली हो गया, नॉलेज वाइज हो गया, एंड एक नया जनरेशन को हम लोगों ने स्टार्ट किया है कि जहाँ पे यू नो सिर्फ बिजनेस ही नहीं, प्रोफेशन को भी एक बहुत पॉजिटिविटी के साथ देखना चालू हुआ।
जी। देखा।
मतलब मैं खुद यही चीज़ देखता हूँ कि मेरे पापा जो पहले पढ़ाई को अपोज करते थे, आज उनको मतलब आप मान करके चलिए ये पॉडकास्ट जब बाहर निकलेगा ना, एक कमेंट इसमें ज़रूर होगा हरी सारडा, और उस चीज़ के नीचे लिखा होगा गणपति बाप्पा मोरिया या प्रभु कृपा बरसती रहे।
जी जी।
तो मेरे सबसे पहले व्यूअर में मेरे पापा ही होते हैं।
ओके।
तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव आया है। दूसरा सबसे बड़ा बदलाव आप बोले, देखिए मतलब इसे अलग-अलग तरीके से देखा जा सकता है। कुछ लोग बोल सकते हैं पैसा आ गया है, कुछ लोग बोल सकते हैं फेम आ गया है। मेरे हिसाब से ना मेरे परिवार का जो एजुकेशन सिस्टम है ना, पूरी पीढ़ी का, वो बदल गया। क्योंकि मेरे सीए कंप्लीट होने के बाद मेरे घर में लगभग सात लोग सीए बने।
ओके, सात लोग, बहुत बड़ी बात
सात लोग सीए बने। मतलब मेरे भैया के दोनों बच्चे सीए बने, उसके बाद में मेरे दीदी के बच्चे सीए बने, अभी मेरे मासी के बच्चे कुछ और जो छोटे हैं, मासी के बच्चों के बच्चे सीए में आ गए।
है। ओके। ओके। ओ,
तो ये जो एक पैटर्न चालू किया है ना हम लोगों ने, तो वो मेरे को ऐसा लगता है कि ये सबसे बड़ा चेंज है। बाकी अगर हाँ इन टर्म्स ऑफ आप मेरे से मनी या बाकी चीज़ पूछे, मनी या फेम के, तो you know इतना मिला कि जितने सारे सपने थे वो तो ऑलमोस्ट अब सब खत्म है।
खत्म है। ओके। आ, सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या राज है आपके इतने सक्सेसफुल होने का? कोई फॉर्मूला बताइए जिस पे चल के हम जैसे लोग जो आपको देख रहे हैं इस यूट्यूब वीडियो में, वो भी आप इतने सक्सेसफुल हो सकते।
सी फैजल भाई, मेरा सक्सेस का फॉर्मूला शायद थोड़ा सा अलग है। मैं इसे दो तरह से समझाता हूँ।
जी सर बताइए।
एक वो सक्सेस, मतलब सक्सेस एक जन वो मानते हैं कि पैसा, दौलत, शोहरत सब आ जाना, ये एक सक्सेस है।
जी।
ये एक जनरल सोसाइटी का बनाया हुआ फॉर्मूला है।
ओके।
और मेरा एक अलग फॉर्मूला है जो बहुत लोग इससे भी इंस्पायर्ड होते हैं, डिफरेंट वे ऑफ थिंकिंग, कि अगर आप खुद सेटिस्फाइड हो अपनी लाइफ से, आपके पेरेंट्स आप पे प्राउड हैं, आपका फैमिली आपको अब एक रिस्पेक्ट से देखता है, तो ये एक बहुत बड़ा सक्सेस है।
ओके।
तो अगर मैं सक्सेस का एक बहुत बेहतरीन फॉर्मूला आपको बताऊं, देखिए कई बार ऐसा होता है कि हमारी जो फैमिली होती है ना, वो हमारे से उस टाइम पे, जिस टाइम पे आप अपना पैशन फॉलो करना चाह रहे हैं, उस टाइम पे वो आपसे कोइंसाइड नहीं करती।
जी।
जब तक कि आप सक्सेसफुल नहीं हो जाओ तब तक के कोइंसाइड नहीं करती।
जी।
किसी भी फील्ड में ना सक्सेस होने का एक बड़ा सिंपल सा रीजन है। पहला, लगे रहो। मतलब देखो गिव अप करना ही नहीं है।
गिव अप नहीं करना है मतलब।
मतलब देखो एक अटेम्प्ट आएगा, दो अटेम्प्ट आएंगे, पचास अटेम्प्ट आएंगे, पच्चीस अटेम्प्ट आएंगे।
ओके।
मतलब हर काम में, मैं सिर्फ सीए की डिग्री में नहीं बोल रहा हूँ, पच्चीस पचास अटेम्प्ट हो सकता है आप पहली बार कोई यूट्यूब वीडियो बनाने जा रहे हो तो आपको पच्चीस तीस अटेम्प्ट भी लग जाएं कि यार एक वो परफेक्ट जहाँ पे शॉट आए तब तक का, राइट।
परफेक्ट शॉट नहीं मिल रहा। ओके।
तो पहली चीज़, जिस चीज़ जिस चीज़ में दिल लगे ना, उस चीज़ में लगे रहो।
जिस चीज़ में दिल लगे उस चीज़ में लगे रहो, ठीक है। आज नहीं तो कल मिलेगा, आज नहीं तो कल मिलेगा। जैसे मेरे को था कि भैया मेरे को पढ़ाना ही है, हमेशा से था, तो मैं उस चीज़ में लगा रहा।
ओके।
इससे रिलेटेड एक छोटा सा किस्सा बताता हूँ कि जो मैं जब सीए बना और सीए बनने के बाद मैं जॉब पे ना जा करके मैंने टीचिंग के तरफ रुख किया।
जी सर, बताइए। जी।
अब जो मेरे बड़े भैया थे वो इंश्योरेंस में थे, दूसरे भैया थे जो बैंकिंग में थे, वो हमको बोलते थे क्योंकि टीचिंग से उतना पैसा इनिशियली आपको आता नहीं है, पहले तो आप सिर्फ श्रमदान करते हो, पहले चार साल तो आपको नाम बनाने में और मेहनत करने में लग जाता है।
जी। जी, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो और आज के जैसा नहीं है, मतलब you know आज तो ऑलमोस्ट ऐसा है कि आप आ गए हो और तुरंत आ सकते हो सेटअप के साथ।
ओके।
जब हमने टीचिंग चालू करी थी ना तो ये बहुत मुश्किल था, क्योंकि आप you know technologically इतना आज जो ओपन स्पेस है यूट्यूब का, आज कोई भी व्यक्ति आता है, नया व्यक्ति आता है और उसको अगर अपना कंसेप्ट हिट करना है तो वो यूट्यूब पे आएगा और डिक्लेयर करके ख़त्म करके चालू कर जाएगा और शायद क्राउड भी लेके चल जाए, ठीक है।
ओके। जी। जी।
बट पहले जो टीचिंग होती थी ना वो ऐसी नहीं होती थी, क्योंकि ये सब था ही नहीं, तो आपको प्रूव करना होता था स्टूडेंट्स के सामने। तो मेरे भैया में दोनों ने मेरे को एक दिन बैठाया, जैसे अपन बैठे हैं चाय के ऊपर।
हम्म हम्म हम्म।
अब क्या होता है, जो भाई सीरियस मोड में आते हैं ना तो थोड़े से अजीब हो जाते हैं।
ओके।
भाई सीरियस मोड में आए, बोले क्या करना है लाइफ का? मैंने बोला क्या करना है मतलब अभी हो गया ना, अब शादी वादी का पूछ रहे हो? तो बोले नहीं नहीं हम शादी का नहीं पूछ रहे हैं, मतलब तेरी इनकम कितनी हो रही है, क्या हो रहा है।
हम्म।
अब ये मम्मी पापा डायरेक्ट सवाल नहीं पूछते थे, ये ये ऐसे इनडायरेक्टली घूम के आता है।
ओके।
तो मैंने कहा इतनी इतनी हो रही है। तो बोले यार तू पागल है क्या? बोले हमारे ऑफिस के अंदर में you know मेरे भैया थे जो the then time I C I C I में थे, बोले यार आई सी आई सी आई में यार सी एस जो है, क्रेडिट मैनेजर्स जो हैं, इनको forty five thousand fifty thousand salary मिल रहा है और तो कुछ नहीं कर रहा है।
हम्म।
मैं ना उस टाइम पे शांत रहा और सुन लिया, क्योंकि लाइफ में ना कई बार आपको जवाब देना नहीं होता, कई बार सिर्फ सुनना होता है।
हम्म। बिल्कुल।
और जो लोग पैशन फॉलो करते हैं ना उनका ना ये बहुत ज़्यादा होना चाहिए रादर देन ये, समझ रहे हो?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बहुत बड़ा होना चाहिए, तो आप सच में बड़े बनोगे, क्योंकि आपको सुनने की हैबिट है। तो अपन ने सुन लिया, सब हो गया। उसके बाद अपन लगे रहे लगे रहे लगे रहे, इतना प्यार मिला कि आज ये चीज़ें चेंज हो गई है। अब इसी के बाद का एक बताता हूँ, दोनों भैया पुणे ही आ रहे थे और हमारे पास रहने के लिए, घूमने के लिए।
ओके।
तब उनके सामने एक जन बैठे थे, तो बातें होती है ट्रेन में, उन्होंने बोले कहाँ जा रहे हो?
हम्म।
बोले हम सीए करने के लिए जा रहे हैं। तो बोले अच्छा सीए करने जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो?
अच्छा।
पूना जा रहे हो? बोले अच्छा। तो बोले कहाँ जा रहे हो पुणे में? बोले वहाँ पे एक सर है, बोले विजय सारडा सर, हम उनके पास लगाने जा रहे हैं।
Okay okay.
मेरा भाई इतना खुश हुआ, मैं आपको बता नहीं सकता। बोले विजय सारडा? बोले वो मेरे भाई है।
ओ।
तो बोले सर सच्ची? तो वो लड़की ऐसे ना थर्ड इस पे बैठी थी, थर्ड बेड पे बैठी थी, वो नीचे आ गई।
हम्म।
बोले आप सच बोल रहे हो, विजय सर आपके भाई है? तो बोले हाँ। भैया ने तुरंत फोन खोला और फोटो दिखाया। अच्छा एक तो ये जो भाई होते हैं ना बेइज्जती करने में बिल्कुल दूर नहीं होते। कौन सा फोटो दिखाना चाहिए सर? मैं बनियान में हूँ वो फोटो दिखाया। बोले यही ना, मतलब वो लड़की मेरे को मतलब एडमायर कर रही है, ठीक है, ये मेरे को बनियान का फोटो दिखाया। बोले यही ना झंडू।
बोले हाँ सच्ची। फिर वो मेरे को वहाँ से फ़ोन करता है, बोले यार मिले। अब इसके बाद ऐसा होता है कि हम लोग अब कभी भी जाते हैं नागपुर में या कहीं पे भी जाते हैं ना, तो कोई बच्चा मिलता ही है कहीं ना कहीं, तो वो बड़े खुश होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पहला सक्सेस पाने का रूल है लगे रहो, और दूसरा सक्सेस पाने का रूल ये है कि यू नो देर से मिलेगा पर मिलेगा ज़रूर। मतलब लगे हो गए हो तो देर से मिलेगा पर मिलेगा ज़रूर, कहीं जाने नहीं वाला। और जितना आपके नसीब का है ना वो तो कोई नहीं लेके जा सकता, जितना आपके नसीब का है वो कोई नहीं लेके जा सकता।
वो वो बात तो सही है सर।
और जितना मिला ना थोड़ा सा उसमें भी खुश रहना सीखना पड़ता है।
जी।
मेरी एक बात समझना, सब कुछ भी नहीं मिलता जीवन में, कुछ चीज़ें छोड़नी ही पड़ती है।
बिल्कुल। जी।
जैसे यू नो अपने आप को ये कह के आप बहुत सुखी रख सकते हो कि इतना दिया भगवान ने मुझको जितनी मेरी औकात नहीं, ये ये तो कर्म है उस खुदा का, वरना मुझ में ऐसी कोई बात नहीं।
मेरी औकात नहीं थी। तो बात नहीं थी। बिल्कुल बिल्कुल। आ, सर इसी से रिलेटेड मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप टीचिंग ही आपने क्यों चूज़ किया? बीइंग मारवाड़ी फैमिली आप आप बिजनेस भी कर सकते थे या प्रैक्टिस भी कर सकते थे, फिर टीचिंग ही क्यों, मतलब क्या हुआ जरिए कि टीचिंग में आप आए?
सब पहली बात तो क्या था, जब मैं क्लासेस कर रहा था तो मेरे को तभी से ही अट्रैक्ट करता है कि यार यू know मेरे को एक चीज़ ना तब तक के समझ आ चुकी थी कि मेरे को बोलना और कन्विंस करना आता है किसी चीज़ों को।
हम्म। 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 ओके।
और साथ साथ में ये था कि है ना जब हम लोग पढ़ाई करते थे लाइब्रेरी वगैरह में भी, तो मैं साथ साथ में लेकर के किसी को कुछ समझ नहीं रहा है तो पढ़ा दो, किसी को कुछ जम नहीं रहा है तो पढ़ा दो, तो वहाँ से एक इंटरेस्ट डेवलप हुआ।
ओके।
और फिर यहाँ पे जब माहौल देखा पुणे में तो ऐसा लगा कि यार ये एक चीज़ है जो मेरे को करने में बड़ा इंटरेस्ट आएगा। तो तब से ऐसा था कि यार नहीं, यही करेंगे।
ओके। सर आपने टैक्स सब्जेक्ट ही क्यों चूज़ किया? इतने सारे सब्जेक्ट्स थे आ, इंटर में, तो ये क्यों टैक्स ही क्यों लिया आपने?
हाँ, टैक्स ही क्यों लिया, मैं आपको बताऊं, मैं एक टाइम पे बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ाया हूँ जिसमें स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट है, लॉ है, टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, ये सब पढ़ाया है।
जी। हम्म। ओके।
मतलब ये सब ट्राई किया है अलग अलग करके। बट जब आप बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हो ना तो आपको समझ में आ जाता है कि किसमें आपका मन लग रहा है किसमें नहीं। तो जब मैं ये पढ़ाता था तो टैक्स ही एक ऐसा सब्जेक्ट था, उसमें भी स्पेसिफिकली डीटी एक ऐसा पार्ट था, जीएसटी भी नहीं, डीटी एक ऐसा पार्ट था जो मेरे को बहुत आ, हमारे टाइम पे जीएसटी नहीं होता था, सर्विस टैक्स कस्टम होता था, वैट सर्विस टैक्स कस्टम होता था, तो वो तो मतलब बिल्कुल नहीं, बहुत ही मेरे को अजीब लगता था।
यो जी।
तो डीटी एक ऐसा चीज़ था जो मेरे को बहुत पसंद आता था और बस फिर एक एक बाकी सारे सब्जेक्ट छोड़ दिया। लॉ तो मैंने स्पेसिफिकली तब छोड़ा जब मैंने दर्शन खरे सर को देखा। मैं एकदम मतलब जो जेन्युइन है मैं आपको वो बोलूँगा, मैं और डीके बहुत ही अच्छे दोस्त है। मतलब आप यू नो डीके का नंबर मेरे मोबाइल में पार्टनर इन क्राइम के नाम से भी सेव्ड है, दर्शन खरे सर। एंड वो आदमी बहुत अलग रोल प्ले करता है मेरे लाइफ में।
ओके।
तो जब मैंने उसको देखा ना पढ़ाते हुए सब्जेक्ट को, और सब्जेक्ट के साथ जो जस्टिस करना बोलते हैं। मैंने बोला नहीं इट्स द बेस्ट टाइम कि मैं मेरे पैशन पे फोकस करूँ और एक बंदा जो बहुत अच्छे से उस पैशन को फॉलो कर रहा है वो वो करे। तो फिर तब से फिर डीटी ही अपना सब कुछ बन गया और रोमांसिंग द टैक्सेशन ही टैग बन गया।
ओके। ओके। सर एक आप पाँच दस साल से टीचिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो सर आपने क्या किया जैसे बच्चों लोग को आप इतना पसंद हो, आप लीडिंग फैकल्टी हो इंडिया के टैक्स के लिए, क्या मतलब क्या आपने कुछ ऐसा अलग किया है?
अ, सबसे पहली बात मुझे शायद ऐसा लगता है कि बच्चों का बहुत प्यार मिला है। मतलब मैं जितनी उम्मीद करता हूँ शायद उससे बहुत ज़्यादा मिला है और मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ सारे बच्चे कम्युनिटी का।
बिल्कुल।
अ, अलग तो सर देखो बस इतना किया है कि उनको उनके लेवल पे जाके समझाया है। You know मेरा जो लेक्चर लेने का थोड़ा सा तरीका था और तरीका है वो थोड़ा हंसी मजाक के साथ है, क्योंकि टैक्स जेन्युइनली ना बहुत बोर कर देता है, एक्चुअली बोर कर देता है वो।
जी। जी। जी बिल्कुल।
तो you know मेरे साथ जितने टीचर्स भी थे ये हमेशा मेरे को कहते थे you know थोड़ा तो सीरियस होके पढ़ाया कर, स्टडी हार्ड, स्टडी हार्ड।
हम्म।
तो एक दिन मस्ती मस्ती में मैंने ना उनको थोड़ा ऐसा नॉन वेज टाइप में बोला, मैं बोला हर चीज़ को हार्ड करना ही ज़रूरी थोड़े ना, मतलब स्टडी जॉयफुली भी तो हो सकती है, हर चीज़ को हार्ड करना ही ज़रूरी थोड़ी ना।
ट्विस्ट कर दिया आपने। बिल्कुल।
तो एक है जॉयफुली, दूसरा उसके लेवल पे जाके समझाना, तीसरा मैं खुद एक एवरेज बच्चा रहा हूँ। तो आप अगर कभी लेक्चर देखेंगे या कोई बच्चा देखेगा ना, उसको समझ में आएगा कि you know average बच्चे को कई बार एक चीज़ ना दो दो बार तीन तीन बार समझानी पड़ती है।
ओके।
तो शायद बस वही किया और जब जिस चीज़ की ज़रूरत थी बच्चे को वो किया तो प्यार ऑटोमेटिकली वापस रिवर्स होके आता है।
बिल्कुल बिल्कुल। ओके सर, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि आपकी इंस्पिरेशन कौन है? हम सब की इंस्पिरेशन आप हो यहाँ पे, आपकी इंस्पिरेशन कौन है आपकी लाइफ में?
नहीं मतलब इंस्पिरेशन आप किस एंगल में पूछ रहे हैं? मतलब हमारे कम्युनिटी में आप पूछ रहे हैं कि यार
नहीं, आपकी लाइफ में इंस्पिरेशन कौन है आपके लिए?
मतलब आ, कि भैया मेरे को किसके जैसा बनना है या एक कौन इंस्पिरेशन रखता है?
हाँ, इस हाँ, कौन आपको इंस्पायर करता है आपकी लाइफ सबसे ज़्यादा?
सी अगर मैं जेन्युइन बात बोल दूँ एकदम दिल से,
बिल्कुल बिल्कुल सर।
मुझे ना मेरी वाइफ बहुत इंस्पायर करती है। मैं आपको उसके कई रीजंस बताता हूँ।
ओके सर, बताइए।
पहला रीज़न वो मतलब जितना मैंने उस लड़की को देखा है, मतलब पल्लवी को, मेरी वाइफ को जितना मैंने देखा है ना, मैंने उसके जितनी हार्ड वर्किंग लड़की नहीं देखी। मतलब she is a chartered accountant, घर भी संभाल रही है, मेरे फैमिली को भी बहुत अच्छे से संभाल रही है, मेरा फाइनेंशियल्स भी सब कुछ वही हैंडल कर रही है।
ओके।
और कई बार लाइफ में ना ऐसा पॉइंट आता है जहाँ पे डिसीजन मेकिंग बहुत हार्ड होता है मेरे लिए।
ओके।
वो एक बंदी ऐसी है ना जो बहुत सटल है, मतलब मैं सटल नहीं हूँ, मैं ये भी करूँगा, वो भी करूँगा, वो भी करूँगा, and she is very subtle and very quick in decision making. तो मेरे को वो बहुत इंस्पायर करती है एक।
ओके।
और दूसरा जो मेरे को आ, मतलब यू नो इंस्पायर करता है अदर देन पल्लवी, अगर अदर मैं अदर देन पल्लवी की बात करूँ तो तो मेरे को आ, कई टीचर है, दो टीचर मैं आपको बताऊंगा जो सीए कम्युनिटी के नहीं है, बट मेरे को ऐसा लगता है कि यार बहुत सही चीज़ है।
ओके।
तो एक है खान सर, आपने अगर कभी सुना होगा तो, मतलब यार आप सोच करके देखिए कि ऐसा टीचर, मतलब जिन्होंने, जिनके इंस्टीट्यूट पे बम गिरा, बट यार वो बंदे ने आज तक के कभी हार नहीं मानी, और जितना वो पूरे उस कम्युनिटी के लिए करते हैं, मतलब बहुत नेक्स्ट लेवल है।
हाँ जी जी जी, नाम सुना होगा। हम्म। हार नहीं माना। हम्म।
और दूसरा जिनको मैं बहुत ज़्यादा एडमायर करता हूँ अपने ही प्रोफेशन के बाहर, वो है विकास दिव्यकीर्ति सर।
ओके, विकास
तो मतलब उनका बात करने का जो तरीका है और किसी भी चीज़ को प्लेस करने का तरीका है, ये टीचर में मतलब है यार, you know बहुत अच्छी चीज़ है।
हाई लेवल चीज़ है।
तो मैं प्रोफेशन वाइज अगर मैं कहूँ तो मैं इन दोनों को बहुत एडमायर करता हूँ कि हाँ यार ये तो बहुत बड़े लेवल पे है।
ओके। सर, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि आपके लाइफ में या किसी जो स्टूडेंट्स है उसकी लाइफ में दोस्त की क्या इंपॉर्टेंस है, और आपके जिगरी जो दोस्त हैं सी ए दर्शन करे उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे और क्या सजेस्ट करोगे हमारे बच्चों लोग?
बच्चों देखो, मैं तुम्हारे को एक बात बोलूँ क्या, तुम लाइफ में कुछ अचीव नहीं कर पाओगे जब तक कि दोस्त ना हो। मैं एकदम दिल से आपसे कहता हूँ, देखो पैसा तुम कमाओगे, मेरी बात समझना, आप कुछ भी कर लो पैसा आ जाएगा।
बिल्कुल।
और आज तो इतने एवेन्यू ओपन है, मैं तो हेड्स भी पढ़ाते वक्त ये कहता हूँ sources of income are unlimited, classified in five heads. तो सोर्सेज आपके पास पैसा बहुत आएगा यार, पर ये पैसा ना तब काम का जब तुम दोस्तों के साथ जाके मज़े कर सको, उनके साथ जा कर के यू नो मस्ती कर सको।
बिल्कुल।
मान के चलिए आप सीए बन गए, आपने पैसा कमा लिया, आप अपने वाइफ के साथ कितने बार घूमने जाओगे? कोई ऐसा तो हो ना जिसको आप बाकी चीज़ें शेयर कर सको, क्योंकि आप हर चीज़ वाइफ के साथ नहीं कर सकते। मस्ती बोलो, ये बोलो, वो बोलो, वो एक दोस्ती लगती है जिसको अपने शब्दों में, मतलब हमारे जैसे लड़कों के शब्दों में बोलते हैं ना, बकर होनी ज़रूरी है। मतलब यहाँ पे ना पैसे की बात ना हो, धंधे की बात ना हो, सिर्फ बकर हो, एक दूसरे के साथ मारा पीटी हो, राइट, हक से बोल सके ये तेरी भाभी है, ये ये ऐसा है वैसा है। तो जैसे मैं आपको अगर मेरे कुछ दोस्त बताऊँ ना, जिसमें एक दोस्त है नीतीश मणियार, हम उसको प्यार से जामू बोलते हैं, ठीक है।
ओके। ओके।
तो मतलब ये बंदा ना, he is a brother from another mother.
Okay.
फिर एक परेश काबरा करके है, फिर दर्शन खरे हो गया, राइट, दर्शन खरे सर हो गया।
हाँ, दर्शन सर। जी।
कुछ दोस्त है जो बहुत पहले के हैं, जैसे हर्षु हो गए और अदर हो गए।
ओके।
मतलब आज भी ना सर ये लोग जाते हैं और ये लोग ऐसा नहीं है मस्ती नहीं करेंगे, हाँ साले तू तो बड़ा आदमी बन गया ये वो, बट यू नो इनके साथ रह करके ना मूवमेंट बहुत लाइट होता है और आप इनसे कुछ भी मतलब बात कर सकते हो, किसी भी एंगल पे बात कर सकते हो।
और ये आपको एक पॉइंट के बाद चाहिए होता है। मतलब you know इनिशियली जब आप एज एज में होते हो ना, तब आपको लगता है पैसा सब कुछ है। जब आप उस चीज़ को अचीव कर लोगे ना, उसके बाद लगता है यार दोस्त भी तो चाहिए जिसके साथ मैं ये चीज़ें कर सकूँ, हम साथ में मिलके घूमने जाएं, उसके प्रॉब्लम मेरे प्रॉब्लम।
बिल्कुल।
पैसा आपकी किसी प्रॉब्लम में आके खड़ा नहीं हो सकता, दोस्त आपका कुछ भी हो वो आके खड़ा हो जाएगा।
बिल्कुल।
उसको पता है कि मार भी खाना है तो वो आके खड़ा हो जाएगा।
बात तो सही है।
तो दोस्ती ज़रूर करनी चाहिए। और मैं तो बोलता हूँ जब आप क्लास में हो, मल्टीपल लोग बनाओ, मल्टीपल दोस्त बनाओ, अलग अलग सेक्टर के, क्योंकि आपको ये कब कहाँ काम आएंगे ना। एक बैंकिंग वाला होना चाहिए, एक एडवोकेट होना चाहिए, एक डॉक्टरी में होना चाहिए। आपको कब कौन काम आएगा आपको बिल्कुल नहीं पता।
बिल्कुल नहीं पता।
और दोस्त है तो मतलब आप रात में एक बजे भी फ़ोन कर रहे, चल रही करना है तेरे को। तो दोस्ती होनी बहुत ज़रूरी है सर।
बिल्कुल। आ, सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है, थोड़ा सा फनी है, कि कभी आपके रिश्तेदार ने पूछा कि बेटा आप कौन से कॉलेज से सीए कर रहे हो और आपने उसका क्या जवाब दिया?
हाँ हाँ हाँ, मतलब मैं तो बताऊँ आपको, इतने प्यारे प्यारे सवाल पूछे हैं, मेरे को तो रिश्तेदारों पे भी शक होता है। <laughs> मतलब पहला प्यारा सवाल था कौन से कॉलेज से सीए कर रहे हो, तो मेरा ना एक बार ऐसा मन से निकल गया था, और क्योंकि इतने बार आपसे पूछा जाता है, मन से तेरे बाप ने खोला था ना वो कॉलेज, मतलब आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो यार कितने बार ये सवाल।
ओके। हम्म।
अच्छा दूसरा सवाल पूछा जाता है, हाँ सीए का रिजल्ट तो अच्छा ही आया था ना पिछले बार भी, बहुत बच्चे पास हो गए। हाँ हाँ, कभी तुम्हारे खानदान में कभी किसी ने किया है, तुम्हारे को पता है। फिर तीसरा सवाल वो लोग you know पूछते हैं कि you know CA मतलब वो कार्टून आर्टिस्ट ना, हाँ बराबर बराबर है।
<laughs>
तो कई लोग ऐसे होते हैं जो पूछते ही हैं, जिनको नहीं समझता वो ये कर ही देते हैं, प्यार, इतना प्यार वो दिखाई देते हैं
क्या सच में सीए कोर्स सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट है क्या? जो इंडिया का टैक्सेशन सिस्टम है वो कैसा है और आपको क्या लगता है क्या चेंजेस होने चाहिए या क्या चीज़ें चल रही हैं अभी?
कि और रॉबस्ट हो सकता है।
स्टूडेंट्स की तो बात नहीं करेंगे हम लोग, एक इंसान के लिए टाइम मैनेजमेंट कितना इंपॉर्टेंट है और जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं उनको आप क्या सजेस्ट करोगे टाइम मैनेजमेंट के लिए और सीए स्टूडेंट्स को भी?
आप अगर ये मिसिंग पार्ट हटाना भूल गए ना तो आपका टाइम मैनेजमेंट नहीं होगा, और at the end of the day जा करके या तो तुम अटेम्प्ट स्किप करोगे या तो एक ग्रुप स्किप करोगे।
कि जो नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स लगते हैं सीए जर्नी में वो रियली मैटर करते हैं कि जब आप सीए बन जाते हो उसके बाद?
जो कुछ अच्छे सीए स्टूडेंट्स हैं, बहुत अच्छे कंटेंट क्रिएटर भी बन गए, बराबर है।
जी।
अभी इनको मेरे को एक बात बताओ, इनको अटेम्प्ट लगे नहीं लगे, कौन पूछ रहा है आज इनको?
सर आपको क्या लगता है आज जो हमारी जनरेशन है उसमें आपको क्या लगता है क्या प्रॉब्लम है हमारी जनरेशन में?
<laughs> आपको ताजमहल थर्माकोल से बनाना है ना, it's a matter of six hour. संगे मरमर का बनाने के लिए ना साठ साल के ऊपर लगता है। कमाओगे तो तुम ये पक्का है, उड़ाओगे किस पे?
हम्म, बिल्कुल। सर का ऐसे दिल टूटा है या मतलब ऐसे मोहब्बत में ऐसा कुछ ऐसे क्या चीज़ है?
हाँ सर, दिल तो टूटा ही है।